हाय फ्रेंड, आज मैं आपको ये बताऊंगा कि जैसे कोई भी इंजन होता है उसमें जो vibration damper लगता है उसके अंदर जो है कौन सा फ्लूइड होता है और क्या क्या होता है, कैसे मतलब vibration damper जो है बना रहता है, किस टाइप से होता है। तो आज हम आपको उसी का जो है पूरा जो है उसी के बारे में हम आपको बताएंगे और इसमें हम आपको फोटोग्राफ भी दिखाएंगे और उसमें सब लिख कर दिखा देंगे कि इसमें जो है क्या क्या चीज़ होता है। ये देखिए, ये पहले हम आपको एनिमेटेड वीडियो दिखा रहे हैं कि मतलब vibration damper जो है कैसे काम करता है और कैसे पता लगता है कि इसमें vibration damper है या नहीं। तो ये चीज़ें जो है सभी चीज़ें हम आपको फिगर के द्वारा और एनिमेटेड वीडियो के द्वारा जो है दोनों के साथ में जो है हम आपको दिखाते चलेंगे। ये देखिए, ये हम आपको vibration damper दिखा रहे हैं कि इसमें क्या क्या आइटम होता है। ये सभी चीज़ें जो है आपको इसमें जैसे इसमें जो सिलिकॉन का जैसे फ्लूइड होता है और सभी चीज़ें होती है। ये देखिए, ये इसमें हम आपको कट मॉडल दिखा रहे हैं। जैसे damper कवर है, उसमें जो फ्लूइड होता है वो सिलिकॉन का ऑयल का होता है और इसमें फ्लैंज जो होता है, जो अंदर होता है क्रैंक का जो फ्लैंज होता है उसी के ऊपर इसको फिट भी किया जाता है। तो इस तरह जो है हम आपको इसके बारे में ये, ये देखिए, ये हम आपको कट सेक्शन भी दिखा रहे हैं कि इसमें vibration damper में जैसे अगर कट मॉडल हम दिखाते हैं तो इसके अंदर क्या क्या आइटम होता है। ये सभी चीज़ें जो है हम आपको इसमें दिखा रहे हैं ताकि आपको इसके बारे में कंप्लीट जानकारी हो। अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया उसको सब्सक्राइब कर दीजिए और हो सके तो बेल आइकान को भी अगर आप प्रेस कर देंगे तो उससे क्या होगा कि जो भी नया वीडियो डाला जाएगा तो वो उसकी जो है नोटिफिकेशन जो है आपको प्राप्त हो जाएगी। अब आगे देखिए, हम आपको इसका एनिमेटेड वीडियो भी दिखाएंगे। ये देखिए, इसमें जैसे विस्कस फ्लूइड जो अंदर होता है वो जब इंजन चलता है तो उस केस में क्या होता है, विस्कस फ्लूइड जो है एक टेम्परेचर के बाद जो है हल्का सा जो है लीनियर टाइप से हो जाता है। तो जो भी इंजन का जो जर्क लोड या किक लोड होता है वो जो है एब्जॉर्ब हो जाता है। अब इस इस एनिमेटेड वीडियो में हम देखिए दोनों साइड का दिखा रहे हैं। एक साइड में जैसे ये देखिए, इसमें आपका वो vibration damper लगा हुआ है, यानी जैसे वाइ एंटी vibration पैड लगा हुआ और दूसरे साइड में नहीं है। अब जिसमें नहीं है उसमें देखिए वाइब्रेशन बहुत अधिक होता है, लेकिन जिस साइड में लगा हुआ है तो उसमें वाइब्रेशन ना के बराबर होता है। इसीलिए जो है vibration damper लगाया जाता है ताकि जो भी जर्क लोड रहे वो उसमें जो है उसको एब्जॉर्ब कर ले। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसको लाइक, सब्सक्राइब, हो सके तो अपने दोस्तों, फ्रेंडों और टेक्नीशियन को इसको शेयर करें। धन्यवाद।